साथियों, हम जो योजना लेकर आए हैं, उससे जुड़ना बहुत आसान है, कोई भी गरीब, अनपंड भी हो, घरकाम करने वाली मा हो, वो भी आसानी से जुड़ सकती हैं, यहां इस मंच पर आपको पहले भी जानकरी दी गई हैं, लेकिन मैं देश के करोड़ लोग इसको सुन रहे हैं, इसलिए जराविस्तार से बताना चाहता हूँ, ताकि आपको और देश्ट में मेरे किसी स्रमिक भाई बेन को कोई ब्रह्म न हो, और वो इस योजना की एहमियत और बारिक्यों को समझ सके, साथियों, ऐसे स्रमिक जिनकी उम्र अठारा साल से चालिस बरस तक है, और जिनकी कमाई, मासिक कमाई, पंदरा हजार रुपिये या इससे कम है, तो वे इस योजना में जुड़ सकते हैं, योजना का हिस्सा बनने के लिए, आपसे हर महिने, पचपन रुपिये से ले करके, दो सो रुपिये तक का, मामुली अंसदान लिया जाएगा, क्योंकि किसे का पचपन होगा, किसे का 80 होगा, किसे का 90 होगा, किसे का 100 होगा, और आपको कितना योगदान देना है, ये, आप आज किस उमर के हैं इसके आधार पर तै करेगा होगा जितना आप आउसदान देंगे आज आप जो कुछ भी कमाते हैं आपकी महनत की कमाई करते हैं सरकार उसमें कुछ डालती नहीं है लेकिन यह योजना ऐसी है कि आप इसमें जितना आउस्दान देगे उतने ही पैसे मोधी सरकार भी जमा करवाएगी अगर आप हर महिने सो रुपया देंगे तो हम भी उनके सो रुपया और डालेंगे अगर आप हर महिने एक सो दस रुपया देंगे तो हम भी एक सो दस रुपया डालेंगे अगर आप हर महिने डेड़ सो रुपया देंगे तो हम भी इसमें डेड़ सो रुपया डालेंगे और साथियों हमने ध्यान रखा है कि आपको ये सुविदा लेने के लिए कोई जादा कागज बागज के चक्कर में नह पढ़ना पड़े क्योंकि योजना पढ़ा लिका हो, अनपढ़ हो, गाउं का हो, शहर का हो पूरूस हो, स्तीर हो घर में काम करता हो, मद्दूरी करता हो, खेत में काम करता हो, कार खाने में काम करता हो सब के लिए है योजना का हिस्सा बनने के लिए बस मेरे स्रमिक साथियों को अपने नजदी की कॉमन सर्विस सेंटर में जाना होगा वहाँ एक फॉम बरवाय जाएगा जिसमें आपके आधा नंबर और बैंक में जो जंदन खाता है उसकी जानकारी हो चाहिए बाकि कोई कांगज आपको जमा नहीं करना पड़ेगा आपका काम सर्विस सेंटर पर सिर्फ कुछ ही मिनिट में हो जाएगा